हलो फ्रेंट वेल्कम टू माई यूट्यूप चैनल मेरा नाम है नितिन सहानी और आज क्योड़े हम जा रहे हैं दिल्ली से मनाली जो की बढ़ता लगबख साड़े 500 किलो मेटर दूर अपनी इनोवा त्यार है इसके अंदर डीजल बढ़ाते हैं और निकलते हैं मनाली की अब हम एंटर कर चुके करनाल बाइपास में तो रात के डेड़ बजरे और पारिपत के टोल पर पहुच चुके हैं तो रात के ओर हैं दो पंद्रा और हम चन हवीली पर रुखे हैं चाय भी निकले और कुछ खाएंगे थोड़ा बहुत फिर उसके पास आगे जलते हैं तो मनाली से अभी कुछ 200 किलोमेटर दो रहा है और आप देख सकते हैं यह भी हुआ है तो चलते हैं ब्रेकवास करते हैं तो यह अलू प्याज का बराठा और साथ में न्यूट्रलाइट बटर अमूल का बटर नहीं मिला तो न्यूट्रलाइट बटर से काम चला लेते हैं तो नहाँ पर होगी है लैंड्सलाइट और लग गया है लंबा जाम देख सकते हैं वहां से लगा हुआ पूरा जाम आगे तक हम दिल्ली से निकले ते रात को ग्यारा बजे और अबजने दुपैर के दो इतनी लंबी ड्राइव के बाद में मनाली पहुंचे हैं और मौसम देखी किसा शांदार हो रहा कि अलकी अलकी सी बारिश हो रही है तो अब अपना लंच करते हैं उसके बाद मिलते हैं अपने होटल के अंदर बारी जब तेज होगी है अनका के मिलते हैं आप से तो शाम के बज़रे हैं चार और मैं आपको अपने होटल का व्यू दिखाता हूं तो यह कुछ व्यू है हमारे होटल के बार से तो बहतरीन नजार है तो बहतरीन नजार है कोई भी हिल स्टेशन में चाहे वह मनाली हो या मसूरी हो पर अगर आप ऐसी ऑफबीट जगह पे नहीं जा रहे तो आप हिल स्टेशन का मज़ा असली में लेनी पा रहे अगर आप सिर्फ हिल स्टेशन आ रहे मेरे यह साब से आप हिल स्टेशन आ रहे तो ऐसी जगह पे जरूर आए मौल रोट पर आप अशी जगह पे ज़रूर आए और चाए की चुसकी का मज़ा भी लें तो यह है मनाली की मालोड मार्केट तो मनाली मॉमोस से वेज मॉमोस ट्राय करते हैं तो यह है अपने वेज मॉमोस कर देना यार तो यह 8-1 कोन देखें टेस्ट करके कैसा है बहुत बढ़िया टेस्ट है 8-1 का कुछ डिफरेंट है तो पेट पूजा हो चुकी है और आइस्क्रीम भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है आप मॉल रोड की रौनक देख सकते हैं पर आज मैं कुछ ज़्यादा थका हूं क्यों कि दिल्ली से ड्राइब करके आया हूं तो आज तो मैं जल्दी होटल जा रहा हूं कल आपको बना ली क क्या कार्व कुछ आपे लग कार्व चक्प्वी करत मैं तब ए